और एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि देश के पुर्वप्रधान मंत्री राजिव गांधी की हत्या के आरोपी को सुप्रिम कोट ने रिहाई के आदेश जारी किये हैं ये उम्रकैत की सजा काट रहा था राजिव गांधी हत्या मामले में सुप्रिम कोट ने बड़ा फैसला अब लिया है कोट ने दोशी एजी पेरा रिवलन की रिहाई का आदेश दिया है एजी पेरा रिवलन राजिव गांधी हत्या मामले में उम्रकैत की सजा काट रहे दोशियों में से एक है पुर्वप्रधान मंतरी राजिव गांथी की हत्या के मामले में दोशी और उम्रकेत की सजा काट रहे एजी पेरा रिवलन की रिहाई का सुप्रिम कोट ने आदेश दिया है कोट ने कहा कि राजजपाल ने दोशी की दया याचिका के निप्टारे में अधिक समय लिया पेरा रिवलन ने कहा था कि तमिलाडू सरकार ने उसे रिहा करने का फैसला लिया है लेकिन राजपाल ने फाइल को काफी समय तक अपने पास रखने के बाद राश्टपती को भेज दिया ये सविधान विरोध है इससे पहले 11 मैं को हुई सुनवाई में केंदर ने एजी पेरा रिवलन की दया याचिका राश्टपती को भेजने के तमिलाडो के राजपाल के फैसले का सुप्रीम कोर्ट में बचाओ किया था पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहांची जाता है सुरुची मसाले खाने में होरुची तो घर लाइए सुरुची